हाँ तो गाइस आज की इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप कुछ इस टाइप का न्यू मम्मी पापा टेक्स्ट वाला रील्स वीडियो एडिट कैसे करें। अगर गाइस आप भी कुछ इस तरह का बैकग्राउंड इफेक्ट लगाकर न्यू स्टाइलिश फॉन्ट के साथ में मम्मी पापा टेक्स्ट वाला रील्स वीडियो बनाना चाहते हो तो भाई आपको वीडियो को एंड तक वॉच करना है। इस वाली वीडियो में मैं आपको एक एक स्टेप्स के साथ में कंप्लीट वीडियो को एडिट कर कर बताने वाला हूँ। अब आपको वीडियो को एडिट करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो स्टेप मैं बता रहा हूँ ना आपको सेम स्टेप फॉलो करना है। सबसे पहला काम करना है आपको अपने Pixellab एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे आप Pixellab को ओपन करोगे सबसे पहला काम करना है आपको न्यू टेक्स्ट को डिलीट करना। अब जैसे कि आपने न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर दिया, उसके बाद में आपको नीचे की साइड में फोर्थ नंबर पर टैप करना है। देन आपको कलर पे जाने के बाद में आपको बैकग्राउंड में ब्लैक कलर को सिलेक्ट करना है। अब जैसे कि आपने यहाँ पर ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लिया, अब आपको ऊपर की साइड में प्लस के आइकन पर टैप करना है। देन आपको जाना है फॉर्म गैलरी पे। फॉर्म गैलरी पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर एक इमोजी वाला स्टिकर सिलेक्ट करना है। अब आपको यहाँ पर जो इमोजी वाला स्टिकर सिलेक्ट करना है मैं आपको अपने Telegram चैनल पे दे दूंगा। अगर आपके पास में Telegram नहीं है तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। आप जो वीडियो देख रहे हो ना इसी के कमेंट बॉक्स में से भी आप इस इमोजी स्टिकर को डाउनलोड कर सकते हो। अब जैसे कि आपने डाउनलोड किया उसके बाद में आपको थोड़ा तिरछा टाइप में करना है, बाकी आप स्क्रीन पर ऐड कर देना। ध्यान रखना इमोजी स्टिकर ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए, यानी कि आपको मीडियम साइज़ में रखना है। बाकी आपको प्लस पे जाना है, टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है एंड आपको एडिट पे जाना है। एडिट पे आने के बाद में आपको यहाँ पर लिखना है मम्मी पापा। जैसे कि मैं जो टेक्स्ट लिख रहा हूँ ना आपको same to same copy paste करना है। अब जैसे कि आपने यहाँ पर मम्मी पापा वाला टेक्स्ट लिख दिया, अब आपको इसमें कुछ स्टाइलिश पॉइंट को ऐड करना है तो आपको पॉइंट पे जाना है। पॉइंट पे जाने के बाद में आपको माई पॉइंट में जाना है। अब आपको यहाँ पर एक फॉन्ट ऐड करना है, जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पर बता रहा हूँ। ये वाला फॉन्ट मैं आपको Telegram चैनल पे एंड वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर कर Pixellab एप्लीकेशन के अंदर ऐड कर लेना। अगर आपको ऐड करना नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा, उसको देखकर आप ऐड कर लेना। फॉन्ट को ऐड करने के बाद में आपको स्टाइल पे जाना है, बी पे टैप करना है। उसके बाद में आपको स्टोर को इनेबल करना है। अब जैसे कि आपने स्टोर को इनेबल किया, उसी के पास में आपको शेडो मिलेगा, तो आपको शेडो को भी इनेबल कर देना है। अब यहाँ पे जो टेक्स्ट है ना, आपको टेक्स्ट को जिस तरीके से मैंने ऐड किया ना सेम तरीके से आप ऐड कर देना। उसके बाद में आपको बैकग्राउंड वाली इमोजी के स्टिकर पर टैप करना है। देन आपको जाना है ओपेसिटी पे एंड ओपेसिटी को मैक्सिमम आप साठ से पैंसठ परसेंट आप रख देना ओपेसिटी को। उसके बाद में क्या करना है, आपको प्लस पे जाना है। प्लस पे जाने के बाद में आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। देन आपको एडिट पे जाना है। अब आपको यहाँ पे लिखना है माई लाइफ। जैसे कि आप यहाँ पर कुछ भी जो भी रोमांटिक शब्द आप यहाँ पर लिखना चाहते हो वो आप लिख देना अपने हिसाब से। तो फिलहाल मैं यहाँ पर लिख देता हूँ माई लाइफ। टेक्स्ट को लिखने के बाद में आपको जाना है पॉइंट पे। पॉइंट पे जाने के बाद में आपको माई पॉइंट में जाना है। अब आपको यहाँ पर ये वाला पॉइंट ऐड करना है। इस पॉइंट का लिंक मैं आपको Telegram चैनल पे एंड वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर कर Pixellab एप्लीकेशन के अंदर ऐड कर लेना। अब जैसे कि आपने यहाँ पर पॉइंट को भी ऐड कर दिया, अब आपको शेडो को इनेबल करना है। अब जैसे कि आपने इसमें शेडो को इनेबल कर दिया, शेडो को इनेबल करने के बाद में आपको इसमें कुछ इमोजी वाला पीएनजी लगाना है, तो उसके लिए आपको ऊपर की साइड में प्लस के आइकन पर टैप करना है। देन आपको जाना है फॉर्म गैलरी पे।
अब आपको यहाँ पर एक इमोजी वाला पीएनजी सिलेक्ट करने वाला जो पीएनजी है मैं आपको Telegram पे एंड वीडियो की कमेंट बॉक्स में दे दूँगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर कर यहाँ पर आप ऐड कर देना। अब जैसे कि आपने इमोजी को ऐड कर दिया, उसके बाद में आपको प्लस पे जाना है, फॉर्म गैलरी पे जाना है। अब आपको यहाँ पर एक और इमोजी वाला स्टिकर सिलेक्ट करना है। ये वाला जो इमोजी का स्टिकर है मैं आपको Telegram पे दे दूँगा। Telegram के अलावा आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर आप my life के नीचे की साइड में ऐड कर देना। जैसे कि जो टेक्स्ट है ना, आपको टेक्स्ट के जस्ट नीचे की साइड में ऐड करना है। अब आपको इसको पीएनजी बनाना है, तो उसके लिए आपको नीचे की साइड में फोर्थ नंबर पर टैप करना है। Then आपको कलर के सेकंड नंबर पर टैप करने के बाद में इसको पीएनजी करना है। अभी पीएनजी करते वक्त यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका है भाई, मैंने पहले इसको बैकग्राउंड को रिमूव नहीं किया था, तो मैं इसको अभी रिमूव कर देता हूँ। एंड यहाँ पर कम्प्लीटली पीएनजी बन चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब आपको इस पीएनजी को सेव करना है। Pixellab से फोटो को सेव करना है तो आपको आता ही होगा, अगर नहीं आता है तो मैं आपको बता देता हूँ। आपको ऊपर की साइड में वो शेयर का आइकन शो कर रहा है ना, आपको शेयर के आइकन पर टैप करना है। एंड यहाँ पर आपको पिंक क्वालिटी कर कर सेव टू गैलरी, इसको गैलरी में सेव करने के बाद में आपको Pixellab से बैक आना है। अब आपको वीडियो को एडिट करना है, तो उसके लिए आपको अपने Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही आप अपने Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन करोगे, आपको नीचे की साइड में प्लस के आइकन पर टैप करना है। एंड यहाँ पर आपको सबसे पहले इसको टिकटॉक साइज में करना है, जैसे कि नाइन एक टू सोलह में। एंड बैकग्राउंड में आपको ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर कर करना है क्रिएट प्रोजेक्ट। क्रिएट प्रोजेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर प्लस के आइकन पर टैप करना है। Then आपको जाना है मीडिया पे। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है, आपको सबसे पहले एक बैकग्राउंड इफेक्ट वाला वीडियो सिलेक्ट करना है। ये वाला जो वीडियो है ना, मैं आपको मेरे Telegram चैनल पे दे दूंगा। अगर आपके पास में Telegram नहीं है तो भाई आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब यहाँ पर जो बैकग्राउंड इफेक्ट वाला वीडियो है, इसका मैक्सिमम टाइमलाइन है आठ सेकंड। अगर आप आठ सेकंड से ज़्यादा का वीडियो बनाना चाहते हो तो भाई आप इसके लेयर को डुप्लीकेट कर सकते हो। अब जैसे कि अगर आप टाइमलाइन को थोड़ा कम रखना चाहते हो, जैसे कि अगर आप पाँच सेकंड का छः सेकंड का बनाना चाहते हो, तो बाकी के पार्ट को आप स्प्लिट कर कर डिलीट कर देना। जैसे कि मैंने इसको यहाँ पे डिलीट कर दिया। अब डिलीट करने के बाद मैं आपको इसमें टेक्स्ट वाला पीएनजी ऐड करना है, तो जो इफेक्ट खत्म होता है ना, वहाँ पे आपको लेयर को स्टॉप करना है। Then आपको नीचे की साइड में प्लस पे आना है। प्लस पे आने के बाद में आपको मीडिया पे आना है। अब आपने जो टेक्स्ट क्रिएट किया था ना Pixellab एप्लीकेशन से, वो वाला टेक्स्ट आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको टेक्स्ट का जो लेयर है ना, आपको बीच सेंटर में ऐड करना है। अब आपको टेक्स्ट के लेयर पर टैप करते हुए बैकग्राउंड के लेयर के लास्ट में जाना है। बाकी आपको स्पीड के सेकंड नंबर पर टैप करना है। जैसे आप यहाँ पर टैप करोगे, दोनों लेयर का टाइमलाइन फिक्स हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब अगर आप इसमें ऑडियो को ऐड करना चाहते हो तो वीडियो की स्टार्टिंग में आना है, प्लस पे जाना है। अगर आप मेरा वाला ऑडियो लगाना चाहते हो तो भाई आपको अपनी ऑडियो वाले सेक्शन में से ऑडियो को सिलेक्ट करना है। अब एग्जाम्पल अगर आप अपनी पसंद का किसी भी वीडियो में से ऑडियो को बनाना चाहते हो तो आपको मीडिया पे जाना है। एंड यहाँ पर आपको किसी एक ऑडियो वाली वीडियो को सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर वीडियो को सिलेक्ट किया। अब आपको वीडियो के लेयर पर टैप करना है। वीडियो के लेयर पर टैप करने के बाद में आपको ऊपर की साइड में थ्री डॉट वाला ऑप्शन मिलेगा, तो आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पर टैप करना है। Then आपको नीचे की साइड में एक्स्ट्रा ऑडियो वाले ऑप्शन पर टैप करना है। जैसे आप यहाँ पर टैप करोगे, अभी यहाँ पर देख पा रहे हैं वीडियो में से ऑडियो बन चुका है। अब आपको यहाँ पर टेक्स्ट वाला एंड ऑडियो के लेयर का टाइमलाइन फिक्स करना है। अब आपको टेक्स्ट वाले लेयर में इफेक्ट को लगाना है, तो उसके लिए आपको लेयर पर टैप करना है। Then आपको नीचे की साइड में इफेक्ट पे जाना है। इफेक्ट पे जाने के बाद में आपको ऐड इफेक्ट पे जाना है। अब आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है वेबर। जैसे कि मैं आपको इफेक्ट का नेम स्क्रीन पर बता रहा हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर वेबर पर लिख के टाइप करोगे, आपके सामने इफेक्ट आएगा। इफेक्ट को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड सेटिंग पर टैप करना है।
अब आपको यहाँ पर इफेक्ट की सेटिंग को एडजस्ट करना है, बहुत सिंपल है, आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। आपको यहाँ पे करने का है जो फर्स्ट वाला लेंथ है ना, आपको फर्स्ट वाले लेंथ को माइनस में सेलेक्ट करना है। मैक्सिमम आपको टू पॉइंट जीरो जीरो तक आपको माइनस में सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको अपनी वीडियो की स्टार्टिंग में वाइट मार्क को लगाना है। अब आपको अपने लेयर के लास्ट में जाना है। लेयर के लास्ट में जाने के बाद में जो फर्स्ट वाला लेंथ है, पहले आपने माइनस में सेलेक्ट किया था, अब आपको इसको प्लस में सेलेक्ट करना है जीरो पॉइंट नाइनटीन तक। इसको जीरो पॉइंट नाइनटीन पे स्टॉप करने के बाद में आपको एंगल के जस्ट नीचे एक लेंथ मिलेगा स्पेसिंग वाला। अब यहाँ पे जो थर्ड नंबर का लेंथ है स्पेसिंग वाला, आपको इसको प्लस में सेलेक्ट करना है टू पॉइंट फाइव तक। इसको टू पॉइंट फाइव पे स्टॉप करने के बाद में उसी के जस्ट नीचे आपको फोर्थ नंबर वाला लेंथ मिलेगा, तो आपको उसको सेम तरीके से प्लस में सेलेक्ट करना है वन पॉइंट फाइव तक। इतना करने के बाद में ये वाला इफेक्ट यहाँ पर कंप्लीट लग चुका है। अब आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको एक बार फिर से इफेक्ट पे आना है। इफेक्ट पे आने के बाद में आपको ऐड इफेक्ट पे आना है। अब आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है गीजन ब्लर। जैसे कि मैं आपको स्क्रीन पर इफेक्ट का नेम बता रहा हूँ गीजन ब्लर। जैसे आप यहाँ पे गीजन ब्लर लिख के टाइप करोगे आपके सामने इफेक्ट आएगा, तो आपको इफेक्ट को सिलेक्ट करना है। नीचे की साइड में आपको पहले की तरह सेटिंग वाले ऑप्शन पर टैप करना है एंड यहाँ पर आपको ब्लर वाली लेंथ को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर जो फर्स्ट वाला लेंथ है ना, आपको इसको माइनस में सेलेक्ट करना है जीरो पॉइंट टू हंड्रेड तक। इसको जीरो पॉइंट टू हंड्रेड पे स्टॉप करने के बाद में आपको अपनी वीडियो की स्टार्टिंग में वाइट मार्क को लगाना है। वाइट मार्क को लगाने के बाद में क्या करना है, आपको अपनी लेयर में थोड़ा सा आगे जाना है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ मैक्सिमम आपको बाईस से तेईस पॉइंट तक। उसके बाद में जो लेंथ है इसे प्लस में सेलेक्ट कर देना जीरो पॉइंट पे। बस आपको यहाँ पर इतना सा मेहनत करना है, आपका वीडियो कंप्लीट बन जाएगा। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी डाउट है या फिर आपको वीडियो को एडिट करने में कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो भाई आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना या फिर Instagram पर मैसेज कर देना, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो अब चलिए गाइस, इसी के साथ मैं इस वाली वीडियो को यहीं पे करते हैं समाप्त। बाकी मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय।